Hi friend, Harsha engineering international limited में एक जॉब रिक्वायरमेंट आया है। जिन लोगों को अप्रेंटिस ख़त्म हो चुका है या जिन लोगों के पास दो साल से पाँच साल का एक्सपीरियंस है, वो लोग इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड, इस वीडियो में मैं एचआर का नंबर, एचआर का मेल आईडी, आपका जॉब लोकेशन और मतलब कि आपका इंटरव्यू कहाँ पे होने वाला है और आपको इंटरव्यू में क्या-क्या पूछे क्वेश्चन पूछ सकते हैं या कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको साथ में लेने के आना है, वो सारी डिटेल्स आज इसी वीडियो में मैं कवर करने वाला हूँ और आपको पूरा एक्सप्लेन करूँगा कि आप जॉब के लिए जब अप्लाई करते हो तो आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट साथ में लेके जाना है, कहाँ पे आपका इंटरव्यू होने वाला है। तो फ्रेंड, वीडियो से शुरू से लेके अंत तक ज़रूर देखना। पहले हम बात करेंगे कितनी पोस्ट पे वैकेंसी आए है और कौन-कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो एक पहली रिक्वायरमेंट है सीएनसी मशीन ऑपरेटर, जिसमें ITI वाले अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें ऑल टेक्निकल ट्रेड है। उसके बाद है मेंटेनेंस में फीटर वाले अप्लाई कर सकते हैं, इलेक्ट्रिशियन में इलेक्ट्रिशियन, वायरमैन और DIPLOMA इलेक्ट्रिशियन वाले अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिटी में DIPLOMA वाले, मैकेनिकल वाले अप्लाई कर सकते हैं। विजुअल इंस्पेक्टर इसमें ITI वाले और इंस्ट्रूमेंट मैकेनिकल वाले अप्लाई कर सकते हैं। लेथ मशीन ऑपरेटर में ITI टर्नल वाले अप्लाई कर सकते हैं। विजुअल कैमरा मशीन ऑपरेटर में ITI वाले और इंस्ट्रूमेंट मैकेनिकल वाले अप्लाई कर सकते हैं। और जो हेल्पर है उसमें 10 पास वाले अप्लाई कर सकते हैं। तो ओवरऑल बात करें तो 10 पास ITI और DIPLOMA वाले के लिए जॉब रिक्वायरमेंट है, जिनके पास एक्सपीरियंस है वो लोग, इन लोगों के पास। अभी डेट की बात करें तो 26 अप्रैल को इंटरव्यू है। 9 बजे से पहले आपको harsha engineering international limited में सरखेज बावड़ा हाईवे नो नोवा पेट्रोकेमिकल सामे मोरैया अहमदाबाद में आपका जॉब मतलब कि इंटरव्यू का लोकेशन रहने वाला है। वहाँ पे आपको कंपनी गेट पे जाके आपका इंटरव्यू रहने वाला है। नीचे आपको लास्ट डिस्क्रिप्शन में एचआर का नंबर और एचआर का मेल आईडी मिल जाएगा। नीचे एक website का लिंक मिलेगा, वहाँ पे पूरा इस जॉब के बारे में डिटेल्स में लिखा है। वहाँ जाके आप पढ़ना चाहते हैं तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन के साथ वहाँ पे मिल जाएगा, आप नीचे जाके देख सकते हैं। Thank you for watching. और फ्रेंड, आपको जो मैंने अभी बताया था कि इंटरव्यू में क्या-क्या पूछे जा सकता है, आपके फैमिली बैकग्राउंड के बारे में पूछा जाएगा और आप कौन सी पोस्ट पे कंपनी में काम करते थे उसके बारे में थोड़ा एक दो टेक्निकल क्वेश्चन रहेंगे। और जो लोग DIPLOMA वाले हैं उन लोगों को प्रोजेक्ट के बारे में पूछा जाएगा और जो आप जो भी पोस्ट पे थे वो पोस्ट पे आपका क्या काम था, आप कौन-कौन से रिपोर्ट बनाते थे उसके बारे में पूछा जाएगा। और जो लोग 10 पास वाले हैं और ITI वाले हैं उनको बहुत हार्ड इंटरव्यू तो नहीं रहने वाला है, मतलब कि नॉर्मल सा एक इंटरव्यू रहेगा। और आपको सारे डॉक्यूमेंट साथ में लेके जाना है जो कि मैं डिस्क्रिप्शन में लिख लूँगा। और मतलब पूरा फाइल लेके ही जा सकते हैं। आपके पास एक्सपीरियंस है, अप्रेंटिस किया तो अप्रेंटिस सर्टिफिकेट, उसके बाद आपके पास किसी कंपनी का एक्सपीरियंस है तो कंपनी का एक्सपीरियंस, आपके पास जो सीटीसी था, मतलब कि जो लोग आप, आप कंपनी रोल पे जॉब वहाँ पे आपका मतलब रहने वाला है, तो आप दूसरी कंपनी में आपका जो सीटीसी था उनसे आपको 10 से 30 के बीच में आपको इंक्रीमेंट मिलेगा, 10% इंक्रीमेंट मिल सकता है, 20% मिल सकता है, मैक्सिमम 30% आपको इंक्रीमेंट मिलने वाला है आपकी जो सीटीसी रहेगी उसके हिसाब से। और फ्रेंड आपको और भी कोई क्वेश्चन है इस जॉब के बारे में या इसी, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं एक या दो घंटे में रिप्लाई करूंगा। और वीडियो पे नए हैं और चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe कर दो, पास में जो बेल आइकन है उसको ऑल पे सेट कर दीजिए। और अपने जो भी फ्रेंड है जिन लोगों ने ITI किया है, DIPLOMA किया है, वो कॉन्ट्रैक्ट बेस में भी काम करते हैं, तो उन लोगों को एक सही रास्ता दिखाओ, जैसे कि मैं दिखा रहा हूँ कि आप ऐसी कंपनी को चॉइस करो जो कि कंपनी रोल पे वैकेंसी निकल के आता है या परमानेंट Job vacancy रहता है। तो फ्रेंड आपको हर बार इस ऐसी कंपनी में ही जाना है जो परमानेंट जॉब देती है या आपको कंपनी रोल पे रखा जाता है। जब आप परमानेंट जॉब या कंपनी रोल पे जॉब करते हो तो आपके लास्ट में जो एक एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट मिलता है उसमें आपका जो सीटीसी रहेगा, मतलब कि आपको मंथली जो सैलरी मिलेगा, जो आपका एनुअल जो सैलरी मिलेगा वो लिखा रहता है, वो मेंशन रहता है। तो आप जब भी दोबारा बार दूसरी कंपनी में एक्सपीरियंस पे अप्लाई करते हो तो आपका जो सीटीसी रहेगा उसके हिसाब से आपको इंक्रीमेंट मिलेगा। और आप जो कॉन्ट्रैक्ट बेस में काम करते हो तो उसका कोई मान्य कोई कंपनी आपके सामने नहीं देखने वाली है, क्योंकि बहुत से लोग अभी जॉब की तलाश में रहते हैं और कंपनी को बहुत सारे ऐसे बंदे मिल जाते हैं जिसको उनकी रिक्वायरमेंट रहती है। तो फ्रेंड हर बार आप क्वालिटी के पीछे जाओ, मतलब कि ना कि आप पैसों के पीछे भागो। तो हम इस जॉब के वैकेंसी के Youtube चैनल पे आपको कुछ नया सिखाएंगे हर बार। तो चैनल पे नए हो तो चैनल को subscribe कर लो और इस वीडियो को आपके सारे फ्रेंडों में और सारे WhatsApp group में शेयर कीजिए जो लोग एक्सपीरियंस पे जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। Thank you for watching. मिलते हैं नए वीडियो में नई Job vacancy के साथ।